हेलो एवरीवन, आप सभी का maths with jay singh में बहुत बहुत स्वागत है। भाई आज हम बात करने वाले हैं अट्ठारह दिस 18january2021 के जो ntpc का पेपर हुआ था उसमें Maths के क्वेश्चन के बारे में हम आज डिस्कस करेंगे। ठीक है, तो चलो देखते हैं क्वेश्चन कैसे आया हुआ था। क्वेश्चन का पैटर्न लेवल बहुत ही ईजी था, इतनी ईजी था कि आप उसे पाँच से सात मिनट में पूरे Maths के क्वेश्चन कर सकते हो। ठीक है ना, चलो देख लो, वो भी बिना पेन पेपर के। चलो देखते हैं कैसे क्वेश्चन आया हुआ था। आज का हमारा पहला क्वेश्चन इसमें कह रहा है कि tan A equal to root three, तो इसका मान क्या होगा, sine A into cos C plus cos A into sine C. ये आपको दिख रहा होगा कि sine A into cos C plus cos A into sine C, ये किसका फॉर्मूला है। आप, आप यहाँ पे देखोगे तो ये है साइन, ये जो फॉर्मूला है साइन ए प्लस सी का फॉर्मूला है। ठीक है, sine A into cos B plus cos A into sine B होता है ना, वही वाला है। अच्छा, एक बात और दी है कि यहाँ पे टेन ए की वैल्यू रूट थ्री है, टेन ए की वैल्यू रूट थ्री है, यानी कि जैसे ये ट्रायंगल मैंने बना लिया A B C, tan A की वैल्यू रूट थ्री है, यानी कि जो एंगल होगा वो सिक्सटी डिग्री होगा। ये सिक्सटी डिग्री होगा तो ये कितना होगा, थर्टी डिग्री होगा। ठीक है, मतलब ए प्लस सी कितना हो गया, नाइन्टी डिग्री हो गया, यानी कि साइन नाइन्टी की वैल्यू कितनी आ जाएगी, एक आ जाएगी। ठीक है, आप इसे बिल्कुल आसानी से कर सकते थे। चलो हम दूसरा क्वेश्चन देखते हैं। दूसरा क्वेश्चन कह रहा है इसमें कि यदि x cube plus y cube, ठीक है, x cube plus y cube upon x cube minus y cube is equal to one eighty five upon x upon y, ठीक है, one eight, one eighty five upon one fifty eight, तो एक्स अपान वाई की वैल्यू बतानी है। तो इसको लगाने के लिए आप simply componendo and dividendo use करोगे। कंपोनेंडो एंड डिविडेंडो में होता क्या है, A plus B upon A minus B अगर लिखा रहता है equal to x upon y, suppose that, तो क्या करते हैं कि नीचे वाला टर्म ऊपर जाके ऐड हो जाता है, ठीक है, और वही जो ऐड होता है उसी को नीचे ला करके माइनस में लिख देते हैं। ठीक है ना, जैसे अगर आपको लिखना हो, जैसे A upon B equal to C upon D हो, तो अगर यहाँ पे कंपोनेंडो एंड डिविडेंडो लगाएँगे तो ये बी जो है ऊपर जाके ऐड होगा ए प्लस बी, और ये जो ऊपर ऐड में लिखा हुआ है वही नीचे माइनस में लिखेंगे। तो इधर वाला काम ये हुआ तो राइट हैंड साइड वाला भी वही होगा, तो ये हो जा हो जाएगा C plus D upon C minus D. तो A upon B equal to C upon D को हम ऐसे लिख सकते हैं, ठीक है ना, कंपोनेंडो एंड डिविडेंडो से। चलो तो यहाँ पे हम कंपोनेंडो और डिविडेंडो लगाएँगे तो ये तो एकदम आराम से हो जाएगा। ये ऊपर हो जाएगा टू एक्स क्यू और नीचे हो जाएगा टू वाई क्यू। ठीक है, इधर वाला ऊपर जाके ऐड होगा तो ऊपर जाके ऐड होगा तो कितना होगा, eight five three forty three, और ऊपर वाला नीचे माइनस होगा तो ये ट्वेंटी सेवन आएगा, ठीक है। ये टू से टू कट गया, X cube upon Y cube equal to three three forty three upon twenty seven. तो दोनों तरफ क्यूब रूट लेंगे तो एक्स अपान वाई की वैल्यू आएगी जो आएगी सेवन अपान थ्री आएगी। देखो कितनी इजीली तरीके से हो गया, ठीक है। चलो अभी हम नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। इसमें हमारा जो इसमें थर्ड क्वेश्चन पूछा हुआ था, साइन पंद्रह डिग्री की वैल्यू क्या होगी। तो साइन पंद्रह डिग्री की वैल्यू कुछ नहीं करना है आपको, साइन ए माइनस बी का फॉर्मूला याद होना चाहिए। कैसे? हाँ, तो ऐसे साइन पंद्रह डिग्री को हम लिख सकते हैं पैंतालीस माइनस तीस, पैंतालीस में से तीस घटाओगे पंद्रह डिग्री आएगा। तो यहाँ पे आप लगाओगे sine A into cos B, तो साइन ए का मतलब क्या होगा, साइन पैंतालीस, ठीक है ना, साइन पैंतालीस कॉस तीस प्लस कॉस पैंतालीस साइन तीस, यही होगा। साइन पैंतालीस की value one by root two, ठीक है, कॉस तीस की वैल्यू क्या होगा, कॉस तीस की वैल्यू वन बाई टू होगा, ये हो जाएगा one by two root two, ठीक है, कॉस पैंतालीस की value one by root two और साइन तीस की वैल्यू वन बाई, एक मिनट एक मिनट, कॉस तीस की वैल्यू वन बाई टू नहीं होगी। देखो साइन पैंतालीस की वैल्यू होगी वन बाई रूट टू और उसमें मल्टीप्लाई करना है कॉस तीस का, तो ये हो जो होता है रूट थ्री बाई टू होता है, ठीक है। कॉस पैंतालीस वन बाई रूट टू और साइन जो तीस होगा ये वन बाई टू होगा, ठीक है। टू रूट टू नीचे एलसीएम कॉमन दिख रहा है तो ऊपर हो जाएगा रूट थ्री प्लस वन और अपान टू रूट टू, ये होता है साइन पंद्रह डिग्री, ठीक है। कुछ नहीं करना था, बस आपको साइन ए माइनस बी का फॉर्मूला याद रखना चाहिए था। और ये बहुत सारे बच्चे ओरली भी लर्न करते हैं साइन पंद्रह डिग्री की, ठीक है। चलो अगला क्वेश्चन देखते हैं। फोर्थ नंबर का जो क्वेश्चन है उसमें क्या पूछा हुआ था कि इसको सॉल्व करो। ये भी कोई क्वेश्चन है, बारह सौ चौहत्तर प्लस बारह दशमलव सात चार प्लस एक सौ पच्चीस दशमलव सात चार प्लस एक दशमलव दो पाँच सात चार। देखो इसे जोड़ना बहुत ही ईजी है। ये जो फोर्थ नंबर का क्वेश्चन है इसे ऐड करना बहुत ही ईजी है, आप आराम से इसे सिंपली ऐड कर सकते हो। क्या लिखा है, अगर ऐसे नहीं ऐड करने आ रहा है तो पूरा लिख के भी कर सकते हो, बारह सौ चौहत्तर बारह दशमलव सात चार, ठीक है ना, कोई वो इशू नहीं है, आप लिख के भी ऐड कर सकते हो। बारह दशमलव सात चार, अगला क्या है, एक सौ पच्चीस दशमलव सात चार, एक सौ पच्चीस दशमलव सात चार, अच्छा अगला क्या है, एक दशमलव दो पाँच सात चार, ये लास्ट का सब ये सेवन फोर आ जाएगा, ठीक है। उसके बाद देखो फोर फोर एट एट और फाइव थर्टीन, थ्री कैरी बचा एक, सात सात चौदह दो सोलह, सोलह और एक सत्रह, अभी भी कैरी बचा एक, ठीक है। अभी देखो चार दो छः पाँच, छः पाँच ग्यारह और एक बारह और एक कैरी बचा है तेरह, अभी भी एक कैरी है, सात दो नौ एक दस और एक कैरी जो था ग्यारह, एक अभी भी कैरी एक है, तो बारह एक तेरह और एक जो कैरी था वो चौदह, ठीक है, चौदह सौ तेरह दशमलव सात तीन सात चार।
क्वेश्चन नंबर पाँच एकदम आसान है। क्वेश्चन नंबर पाँच एकदम आसान है, क्या है भाई? कह रहा है कि किसी समबाहु त्रिभुज की भुजा चार सेंटीमीटर है तो उसका क्षेत्रफल क्या होगा? ठीक है, यह भी कोई क्वेश्चन है। जो समबाहु त्रिभुज इक्विलेटरल ट्रायंगल होता है उसकी एरिया पूछ रहा है। अगर उसकी साइड फोर सेंटीमीटर है तो इक्विलेटरल ट्रायंगल की एरिया होती है root three by four into side का स्क्वायर। ठीक है, एक चार कट जाएगा तो फोर रूट थ्री आएगा। ठीक है, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं हम। हमारा जो सिक्स नंबर का क्वेश्चन है वो क्या हो रहा है, कह रहा है कि A equal to one by five, B equal to one by seven, C equal to one by three. अगर ऐसा हो तो आप बताओ A ratio B ratio C, कुछ नहीं करना होता है। इसको अगर हमें रेशियो में बनाना है तो नीचे वाले से नंबर हटाने होंगे फाइव सेवन थ्री, और फाइव सेवन थ्री कैसे हटेगा, जब इसके एलसीएम से मल्टीप्लाई करेंगे। ठीक है ना, एलसीएम इनका कितना होगा, यहाँ पे देखो इसका एलसीएम कितना होगा भाई, सात, सात पाँच और तीन का एक सौ पाँच होगा। तो पहले में एक सौ पाँच से मल्टीप्लाई करेंगे तो कितने बार बाद जाएगा डिवाइड, इक्कीस बार। ठीक है, दूसरे में 105 से डिवाइड करेंगे तो कितनी बार जाएगा, पंद्रह बार। तीसरे में 105 से डिवाइड करेंगे तो कितनी बार जाएगा, पैंतीस बार। अदरवाइज आप ऐसे भी लिख सकते हो कि जैसे ये पाँच सात और तीन, कुछ भी यहाँ पे तीनों के तीनों प्राइम नंबर है, ठीक है ना, तीनों के तीनों प्राइम नंबर है, तो पहले वाला रेशियो लिखना है तो इसका मल्टीप्लाई, बीच वाला रेशियो लिखना है तो इसका मल्टीप्लाई, ठीक है ना, उसके बाद देखो लास्ट वाला रेशियो लिखना है तो किसका मल्टीप्लाई, इसका मल्टीप्लाई, ऐसे भी कर सकते हो। अदरवाइज आप सीधे सीधे एलसीएम से मल्टीप्लाई कर दो, यही आंसर आने वाला है। ठीक है, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, सेवेंथ नंबर क्वेश्चन। एक वृत्त की परिधि circumference of a circle is 110, then find the radius, sorry diameter. एक वृत्त की जो परिधि है, सरकमफ्रेंस क्या होता है, सरकमफ्रेंस का फॉर्मूला होता है टू पाई are, और इसकी वैल्यू क्या गिवन है 110। तो हमें पूछ रहा है कि डायमीटर क्या होगा, मीन्स टू are की वैल्यू पूछ रहा है, तो पाई को उधर भेजेंगे, पाई की वैल्यू क्या होती है twenty two by seven, seven ऊपर चला जाएगा, ये पाँच बार में कट जाएगा, यानी कि जो इसका डायमीटर है वो थर्टी फाइव आएगा, टू are की वैल्यू थर्टी फाइव आएगी। ठीक है, इसमें कुछ ही नहीं करना था, ऐसे ही इतने इजी इजी क्वेश्चन आ रहे हैं। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, कह रहा है कि sine A plus cos A is equal to two. Sine A question number eight क्या हुआ है कि sine A plus cos A is equal to two, तो sine to the power eight A plus cos A to the power eight A का मान क्या होगा, आप इसका जल्दी से कमेंट करके बताइए, देखते हैं कितने लोग इसका आंसर दे पाते हैं। Sine A plus cos A is equal to two, तो sine to the power eight A plus cosec to the power eight A का मान क्या होगा। ये बिल्कुल भी ईजी है, कुछ सोचने वाली बात नहीं है। इसमें ए की वैल्यू 90 डिग्री, जो एंगल ए है अगर वो 90 डिग्री अगर हम पुट कर देंगे तो यहाँ पे मिलेगा एक प्लस एक दो, सेटिस्फाई है, तो यहाँ पर भी एक आएगा, यहाँ पर भी एक आएगा, और एक और एक और एक दो हो जाएगा। ठीक है, ये कुछ नहीं था, ये अलजेब्रा था। देखो ये पूछा हुआ था sine A plus cosec A, ठीक है ना, sine A plus cosec A को क्या लिख सकते हैं, one upon sine A is equal to two. तो ये कुछ ऐसा दिख रहा है x plus one by x is equal to two, इसी के फॉर्मेट में है। अगर अलजेब्रा पर जाएँगे तो, तो एक्स की वैल्यू यहाँ पे क्या होती थी, वन होती थी, ठीक है। तो यही, ये, यही पूछा हुआ है हमारा। अगला हमारा जो क्वेश्चन है टाइम एंड वर्क से रिलेटेड है, वो उसमें क्या है, कह रहा है कि ए राम किसी काम को बारह दिन में, महेश किसी काम को पंद्रह दिन में और दिनेश की उसी काम को बीस दिन में करता है, तो तीनों मिलकर कितने दिन में करेंगे। भाई ऐसा भी क्वेश्चन आ जाए तो फिर क्या बात है, तीनों मिलके कराना है, हम ए बी सी मान लेते हैं, राम श्याम और कुछ भी हो, ठीक है ना। कितना, बारह पंद्रह बीस, बारह पंद्रह बीस, तीनों मिलके कराना है। एलसीएम कितना होगा भाई, बारह पंद्रह बीस का साठ होगा क्या। इनकी क्षमता क्या होगी, पाँच चार और बीस से भाग देंगे तो तीन आएगी, पाँच चार नौ तीन बारह, तो तीनों मिलके कितने दिन में करेंगे, साठ बटे बारह मतलब पाँच दिन में, ठीक है। ये भी बिल्कुल आसानी से होगा। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। टेंथ नंबर का क्वेश्चन कह रहा है कि ए अस्सी मिनट तक बी बीस मिनट तक किसी टैंक को भरता है, तो दोनों मिलकर उस टैंक को कितने मिनट में भर लेंगे। ए जो है अस्सी, बी जो है बीस, एलसीएम क्या होगा अस्सी, इनकी इफिशियंसी एक आएगी और यहाँ पे चार आएगी, चार और एक पाँच, अस्सी बटे पाँच यानी कि सोलह, सोलह मिनट लगेंगे, ठीक है ना। बिल्कुल आसान सा क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन था कि प्राइम नंबर से रिलेटेड, प्राइम नंबर क्या होता है, ऐसा कुछ रिलेटेड क्वेश्चन था, ऑप्शन में उसमें दिया होगा, तो अभी ऑप्शन तो क्लियर नहीं है, ठीक है। यहाँ पे कह रहा है कि ए और बी दो पर्सन है, A is more, A is more efficient than B, और कैसे एफिशिएंट है, डबल एफिशिएंसी है ए की, ठीक है ना। ट्वेल्व नंबर क्वेश्चन में ए की एफिशिएंसी डबल है और दोनों मिलकर के फाइव डेज में वर्क कंप्लीट कर लेते हैं, तो बी अकेले कितने दिन में करेगा, ठीक है। तो इसको देखो कैसे करते हैं, ए और बी मिल करके कितने दिन में करते हैं मेरे भाई, पाँच दिन में। ए की एफिशिएंसी दो होगी और ए बी की एफिशिएंसी एक यूनिट होगी, ठीक है ना। मतलब इनकी एफिशिएंसी तीन है, कंबाइंड एफिशिएंसी तीन है, और तीन की एफिशिएंसी से ये पाँच दिन कर रहे हैं, तो टोटल वर्क कितना होगा, पंद्रह होगा, ठीक है। एफिशिएंसी इन लोगों के तीन है, पाँच दिन काम कराना है, तो टोटल वर्क पंद्रह रहा होगा। अच्छा, अभी किसको पूछ रहा है, बी अकेले कितने दिन में कर लेगा। बी की एफिशिएंसी यहाँ पे देखो कितने लिखा है मैंने, एक, तो पंद्रह काम करना है एक की एफिशिएंसी से, तो पंद्रह दिन लगेंगे।
हो गया आंसर। चलो अगला क्वेश्चन देखते हैं, बिल्कुल आसानी से है, जिसे अभी थोड़ा बहुत डाउट होगा फिर से एक बार वीडियो पीछे कर लेगा, देख लेगा। एक्स वाई जेड का अनुपात टू थ्री फोर है तो तीनों का लाभ छत्तीस हजार है, तो प्रत्येक का लाभ बताओ, क्या बात है। यहाँ पर टोटल कितना है, चार तीन सात दो नौ, नौ यूनिट, नौ बराबर, ये नौ बराबर दिया हुआ है छत्तीस हजार, तो एक बराबर क्या हो जाएगा, चार हजार, ठीक है, एक बराबर चार हजार, तो ये देख लो दो बराबर कितना होगा, आठ हजार, तीन बराबर बारह हजार, ठीक है, और चार बराबर सोलह हजार। ये हो गया इनका आंसर। ये इसमें पेन भी नहीं उठाना था, आप बिल्कुल आसानी से कर सकते थे। ऐसे क्वेश्चन आ रहे हैं ntpc में, पेपर के लेवल बिल्कुल ईजी है, घबरा के नहीं जाना है बिल्कुल। कह रहा है कि फाइव एक्स, ये क्या बात है, ये भी कोई क्वेश्चन है, ये सेवन को उधर भेज देंगे, फाइव को इधर भेज देंगे, जो आएगा वो आंसर है, ठीक है ना। एक्स अपान वाई की वैल्यू जो होगी forty eight multiply by seven divided by fifty four into five, ये जो आएगा वो आंसर है। यही करना था इसमें। चलो नेक्स्ट नंबर देख लेते हैं क्वेश्चन। कह रहा है कि यदि x plus one by x is equal to two हो तो x to the power two hundred six plus one by x to the power two hundred six की वैल्यू क्या होगी। इसका अभी मैंने दिखा दिया था पिछले, जो sine A plus cosec एक दिया हुआ था। यहाँ पे क्या होगा, x is equal to one put करेंगे सेटिस्फाई है, तो x is equal to one put करेंगे तो one to the power two hundred six तो वन आएगा, और यहाँ से भी वन आएगा, कुल मिलके क्या आएगा, टू होगा, ठीक है। ये बिल्कुल आसान से क्वेश्चन है, ऐसे क्वेश्चन आए तो ओरली ही होगा, ठीक है। ये वाला क्वेश्चन क्लियर नहीं है थोड़ा सा, इसका कह रहा है कि एलसीएम जो है 240, एचसीएफ 24 है, ठीक है। दोनों संख्याओं का गुणनफल और बड़ी संख्या, ये ये वाला सेंटेंस हमें क्लियर नहीं हो रहा है, तो इसलिए इसको भी छोड़े रखते हैं, ठीक है ना। क्योंकि अगर क्वेश्चन इसका सेंटेंस क्लियर हो जाता तो आराम से हो जाता। और यहाँ पे बड़ी संख्या भी हम नहीं ले सकते ना, बड़ी संख्या अगर 40 हो तो एच सी एफ 24 आएगा कैसे? अगर बड़ी संख्या 40 हो तो एच सी एफ 40 का 24 कैसे आएगा, नहीं आएगा ना। इसलिए यहाँ पे कुछ ना कुछ गड़बड़ है इस वाले क्वेश्चन में, तो इसको छोड़े रखते हैं। डी आई से तीन क्वेश्चन थे, ठीक है ना, तो 16 अभी तक हो गए और तीन इसमें 19 क्वेश्चन हो गए, ठीक है। एक माध्यमाधिका से भी था 20 क्वेश्चन हो गया ना कंप्लीट। तो ये था आज का अठारह जनवरी वाला पेपर, बहुत ही ईजी लेवल था। और डी आई मैंने बोला था ना कि डी आई जब भी आती है तो तीन चार क्वेश्चन लेके आती है, तो डी आई पर भी ध्यान देते रहिएगा, ठीक है। चलो मिलते हैं अगले दिन कुछ अच्छे क्वेश्चन के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।